नमस्कार, Newstrack के Y-FACTOR में आपका स्वागत है। मैं हूं yogesh mishra. हमारी आदत में है और फैशन भी कि हम पश्चिम की नकल करें, हम पूरब को पश्चिम बनाना चाहते हैं। और एक रेस आपने यह भी देखी होगी कि पश्चिम पूरब बनना चाहता है, वह शांति की खोज में भारत आता है। हम नई अशांति अपने हाथ लेने के लिए पश्चिम की ओर ताकते हैं, वह भी तब जब पूरब और पश्चिम के आहार विचार, दोनों के यौन शुचिता के मापदंड, दोनों इलाकों के अपनी अपनी जीवनचर्या है, अपनी अपनी ज़रूरतें हैं, अपने तरह की जलवायु है और जलवायु के हिसाब से ज़िंदगी के अलग अलग पैमाने हैं। फिर भी हम पश्चिम की नकल करते नहीं थकते हैं। अटलांटिक सागर के इस पार और उस पार अगर हम पूरब और पश्चिम मान करके विश्लेषण करें तो हमें ये सबसे पहले तथ्य हाथ लगता है, पश्चिम और पूरब में यौन संबंधों के पैमाने में जमीन और आसमान का अंतर है। ब्रिटेन के दक्षिणपंथी रूढ़िवादी पार्टी के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन अपनी महिला मित्र कैरी सैमान्ड्स की संतान के पिता बनेंगे, मगर अभी उनका पाणिग्रहण संस्कार होना यानी विवाह होना बाकी है। यह खबर London के प्रधानमंत्री आवास 10 डाउनिंग स्ट्रीट से दुनिया को मिली है। कैरी कुंवारी हैं, उनके साथ रहती हैं। जॉनसन की कई पत्नियां रही हैं, उनसे कई संतानें जन्मी हैं, इसलिए उन्हें बधाई देने वालों का तांता लगा है। एक ने ट्वीट करके कहा कि प्रधानमंत्री जी, आपको सातवें शायद ग्यारहवें बच्चे के जन्म लेने के पूर्व की बधाइयां। उधर New Zealand के प्रधानमंत्री सैंतीस वर्षीय जेसिंडा केट ओडर्न की बेटी हुई। वे अविवाहिता हैं। उनका पुरुष मित्र Clarke Gayford टीवी पत्रकार है। राजधानी वेलिंगटन के प्रधानमंत्री आवास में दोनों सहवासी हैं। अब शादी कब करेंगे तय नहीं है। बेटी साल भर की होगी। नाम रखा नीवा ओडन गिफोर्ड। New Zealand के ढाई लाख वोटरों ने उनकी सोशलिस्ट पार्टी का फिर से समर्थन किया है। ब्रिटेन का प्रसंग पूरा कर लें। पत्रकार रहते जॉनसन ने अपनी कई महिला पत्रकार साथियों के साथ अंतरंग संबंध बनाए थे। ये सभी सर्वविदित थे। इनके नाते जॉनसन को बहुत प्रसिद्धि भी मिली। तब तक मी टू के अभियान से मीडिया ग्रसित नहीं हुआ था। कुछ नाम जो उस समय चले उनमें खास थे पेट्रोनेला वेयाट और एन्ना फचकरली का। उनकी दूसरी तलाकशुदा पत्नी Marina Wheeler की मां सरदारनी दीप सिंह कौर सरगोधा पाकिस्तान Punjab की थी। इन रूमानी संबंधों पर नाटकों का मंचन भी हुआ है। मीडिया में व्यंग्यात्मक लेख भी लिखे गए हैं। उनके मित्र हेलेन मेंकेटायर को तो अविवाहित मातृत्व भी मिला। उनके प्रशंसकों ने जॉनसन की चुंबकीय प्रतिभा पर काफी लिखा भी। उनकी भूरी लहलाती जुल्फें, बिखरे रूखे बाल, स्वर्णिम कपोल और गहरी नीली आंखें तुरंत ध्यान खींचती हैं। जॉनसन की समानता अमेरिका के राष्ट्रपति रहे Donald Trump से की जाती है। हालांकि ट्रंप ने अपने महिला मित्रों से रिश्तों को कभी गोपनीय नहीं रखा, जॉनसन हमेशा इस बात को गोपनीय बनाए रहे।
क्या संयोग है कि यूरोपीय यूनियन से ब्रिटेन को अलग करने के समर्थन में जॉनसन ने कहा था कि इससे ब्रिटेन की जनसंख्या बढ़ेगी। फिलवक्त प्रारंभ तो प्रधानमंत्री ने ही अपने घर से कर दिया। इस संदर्भ में भारत का उदाहरण पेश करना जरूरी है। आजीवन अविवाहित रहे Atal Bihari Vajpayee ने एक बार कहा था, मैं अविवाहित हूं, ब्रह्मचारी नहीं। एक इंटरव्यू में एक महिला रिपोर्टर ने उनसे पूछा, और आखिरी सवाल, अभी तक आपने शादी क्यों नहीं की? जवाब भी सवालिया था। अटल जी ने पूछा, देवी जी आपका यह प्रश्न है या प्रस्ताव? कुछ ऐसी ही बात Raj Narain ने अपने सोशलिस्ट साथी जॉर्ज फर्नांडिस के बारे में लैला कबीर से शादी के पहले कही थी। कहा था कि जॉर्ज केवल गैर शादीशुदा हैं। यहाँ डॉक्टर Ram Manohar Lohia की उक्ति भी याद आती है, अविवाहित युगल की बस एक स्वस्थ संतान राष्ट्र के लिए ज़्यादा उपयोगी है बनिस्पत विवाहित दंपति के आधा दर्जन कमजोर पिल्लों के। लेकिन अपने बलहीन पतियों के लिए संघर्षरत Savitri तथा Damayanti ही भारत की नारियों का आदर्श है, पांचाली नहीं है। तो अब जबाला को पराश्रय कहाँ मिलेगा? गुरुकुल में गुरुजी ने सत्यकाम से पूछा कि इसके पिता का क्या नाम है, तो जबाला पुत्र का उत्तर था कि माताश्री ने केवल माँ का नाम बताने को कहा था। आश्रम के कई साधुओं की सेवा जबाला कर चुकी थी, इसलिए वो जाने किसका नाम लेती, उसके सामने यही एक महत्वपूर्ण सवाल था। मुंबई हाई कोर्ट के न्यायमूर्ति MRIDULA BHATKAR ने 2011 में और उच्चतम न्यायालय ने 2014 में निर्णय दिया था कि पिता का नाम बताना अनिवार्य नहीं है। नारी अकेली है तो उस पर कोई बाध्यता नहीं है। इस लिहाज से देखें तो भारत की नारी भी गैर बराबरी के सिद्धांत को पीछे छोड़ करके आगे की ओर कूच कर चली है। यह वैसे तो लोहिया के सप्तक्रांति का सबसे बड़ा पायदान था, लेकिन हम जिस वातावरण, जिस समाज, समाज की जिस मानसिकता और समाज के जो मानदंड तैयार किए गए हैं उनमें जिस तरह रहते हैं उस तरह पश्चिम की नकल करके नहीं रह सकते हैं। यहाँ पर ऐसे व्यक्ति, ऐसे नेता का बहिष्कार भी हो सकता है। बहिष्कार नहीं हुआ तो एक छोटा सा तबका ही उन्हें लानत भेजने के लिए जरूर मौजूद होगा। इसलिए ज़रूरी नहीं है कि हम पश्चिम की हर बात पे नकल कराएं। विकास में नकल कर सकते हैं, औद्योगिक क्रांति में नकल कर सकते हैं, कुछ खाने पीने के तौर तरीकों में नकल कर सकते हैं, लेकिन अपनी जलवायु, अपना देश, अपनी माटी अलग है, इसलिए नकल उचित नहीं है। इस बार इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे किसी नए सवाल पर नए ढंग से बात करने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।